आपने थंबनेल में बिल्कुल सही चीज़ पढ़ी है और बिल्कुल ऐसा ही हुआ है कि जो आज तक भारत की 1990 से लेकर आज तक भारत की किसी सरकार ने, करंट गवर्नमेंट ने भी ये स्टेप अभी तक नहीं लिया है जो स्टेप एक pok के एक्टिविस्ट ने लिया है, और वो भी एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है United Nation Human Right Council. वहाँ जाकर उन्होंने ऐसे ऐसे शब्दों का प्रयोग किया, मैं पूरी वीडियो का लिंक आपको नीचे दे दूंगा, लेकिन मैं उस क्लिप का वो हिस्सा लगाना चाहता हूँ जिसमें उन्होंने ये डिमांड किया ह्यूमन राइट काउंसिल से, यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट काउंसिल से, कि जो 1990 में हिंदू पंडितों के साथ जो पाकिस्तानियों ने किया, जिसमें वहाँ के kashmir के सिविलियन भी शामिल थे, उस एक्ट की जांच हो, एक कमीशन बिठाई जाए और जो गलत हुआ उसकी सज़ा सही लोगों को दिया जाए, मतलब जो भी गुनहगार थे उनको सज़ा मिले। तो पहले आप ये वीडियो देख लीजिए, फिर मेरी बात को आप रिलेट कर पाएंगे।
A Truth and Reconciliation Commission should be set up to investigate the 1990s genocide of Hindu Pandits in Kashmir committed by Pakistan-sponsored jihadi terrorists in collaboration with local Muslim clergy.
एक वीडियो और है, उसके ऊपर या तो हो सके तो मैं आगे वीडियो बना दूंगा या फिर मैं उसकी लिंक दे दूंगा, उसमें आपको ये मिलेगा। और ये जो आप जिसकी वीडियो के बारे में मैंने भी जिक्र किया, उनकी भी अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे 2 मिनट से ज़्यादा की नहीं, दोनों की वीडियो 2 मिनट 3 मिनट के आसपास की है। उस दोनों वीडियो में कुछ चीज़ें कॉमन हैं, लेकिन कुछ चीज़ें बहुत शॉकिंग हैं, लेकिन होते हुए भी हमारे ही फ़ायदे में। तो कॉमन क्या है, ये दोनों लोग पाकिस्तानी हैं, जो एक्टिविस्ट जो है पाकिस्तानी हैं। उन्होंने ह्यूमन राइट काउंसिल में ये आवाज़ उठाई कि pakistan के ख़िलाफ़ एक्शन लीजिए, जो pakistan और चाइना मिल के करना चाहते हैं, वो जो रोड बन रही है वो गलत है, pakistan को वॉर क्राइम के अगेंस्ट उसके ऊपर एक्शन लिया जाना चाहिए, जांच होनी चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। एक पाकिस्तानी हो कि pakistan के ख़िलाफ़, pakistan की सरकार के ख़िलाफ़ वो लोग आवाज़ उठा रहे थे कि कैसे पाकिस्तानी जो मेन लैंड है वो pok पे अत्याचार कर रहा है। मतलब वो व्यक्ति जो दूसरा वाला है, जिसकी मैं थोड़ी थोड़ी सी क्लिप दिखा भी दूंगा, वो लिटरली स्पीच के एंड में रो दिया, मतलब आपको आवाज़ से पता चल जाएगा। तो वो पूरी क्लिप 3 मिनट की, मेरी वीडियो लंबी हो जाएगी, आप नीचे लिंक दे दूंगा, देख सकते हैं।
Pakistan is brainwashing innocent youth on both sides of the border in Jammu Kashmir, making them cannon fodder in the proxy war with India. Pakistan continues to run terror camps from Azad Kashmir. In this backdrop, Pakistan is now trying to declare disputed territory of Gilgit-Baltistan as its province, depriving our people of their land and their identity and culture. Pakistani revisionist moves would throw the whole world into a brutal war.
Pakistan has taken our freedom. Pakistan placed their boot of tyranny on our throat, suppressing our voice. But we hope our voice shall be heard here. We beg the peace-loving world to stop what's happening to us, break away the chains, keeping us from standing free and happy.
Thank you. Thank, thank.
Thank you.
अब ये तो होगी बात कि उन्होंने क्या आवाज़ उठाई। अब बात ये होनी चाहिए कि भारत के, मैं सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहा, लेकिन कम से कम सौ करोड़ हिंदुओं की तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उस सरकार से गुहार लगाएं, प्रोटेस्ट करें, आवाज़ उठाएं कि अभी तक आपकी सत्ता में आए हुए छः साल से ज़्यादा हो गया, अभी तक आपने क्या किया कि कश्मीरी पंडित वहाँ तक पहुँचे कि नहीं पहुँचे वापस अपने घरों में, मतलब ले जाने का काम कितना किया, कितने लोग चले गए, कितने लोग सेटल हो गए, कितने लोग डर से मुक्त होकर वहाँ पे रह रहे हैं, इसकी कोई व्यवस्था की है कि नहीं। पहला सवाल ये होना चाहिए। उन्नीस सौ नब्बे में जो हुआ उसके ऊपर आपने internally as a prime minister, as a head of this nation आपने क्या स्टेप लिया। ग्लोबल स्टेप क्या होता है वो आप ग्लोबली आवाज़ उठाएंगे तो फिर देखा जाएगा, लेकिन देश में रहते हुए तीन सौ सत्तर जब हटाने की कोशिश की आपने, हटा दिया आपने, इतनी चिंता है kashmir की, तो इसके लिए क्या किया और कब करने वाले हैं, इसकी कोई आवाज़ अगर जनता उठाएगी तो कब उठाएगी, मैं ये जानना चाहता हूँ। कितना और समय चाहिए जनता को ये जानने में, ये जागरूक होने में कि जो गुनहगार थे उनको सज़ा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। माना कि करने वाले उनकी पीढ़ियाँ बची होंगी, वो नहीं हैं, या फिर पाकिस्तानी कुछ आए तो वो चले गए होंगे, मर गए होंगे, जो भी है, लेकिन एक कॉन्सेप्ट तो डेवलप होना चाहिए कि कौन लोग थे, क्यों किया, कुछ थ्योरी, कुछ कुछ पता तो चले। माना बहुत पुरानी बात है, पिन पॉइंट करके आप एक एक आदमी के एक एक किलर को नहीं निकाल सकते, लेकिन आपको एक कॉन्स्पिरेसी तो पता चल सकती है कि किसने करवाया, कैसे हुआ, जांच जब बैठेगी तो। खैर, मेरा काम था अपने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपनी आवाज़ को यहाँ पे रखना, इस मुद्दे को उठाना, आपके कान में इस बात को डाल देना कि कश्मीरी पंडितों के साथ जो हुआ उनको इंसाफ मिलना चाहिए। दो से तीन तरीकों से मिल सकता है। पहला तरीका, उनको वहाँ पे बसा दिया जाए, जितने भटक रहे हैं और जितने जाना चाहते हैं उनको बसा दिया जाए अच्छे से, सुविधा से, उनको सुरक्षा दी जाए, मतलब पहले वाले में है। दूसरी चीज़, नेशनली देश के अंदर एक कमीशन बैठे जो जांच करे कि वो कैसे हुआ, किस कॉन्स्पिरेसी के तहत हुआ, क्या मानसिकता थी, क्या फ्यूचर उसका स्कोप देखा जा रहा था, मतलब क्या था, कौन लोग थे, कौन सी कंट्री इन्वॉल्व थी, सब कुछ सामने आना ज़रूरी है। एक तो ये हो, जांच होनी बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़, इस मुद्दे को ग्लोबली उठाने की ज़रूरत है कि अगर इसमें pakistan का हाथ है तो उसको इंटरनेशनली जलील किया जा सके, उसके ऊपर सैंक्शन लगाया जा सके, उसको बहुत सारी सेवाओं से वंचित किया जा सके, उसको कॉर्नर किया जा सके, उसको एक तरीके से कमज़ोर करके अलग थलग करके तोड़ा जा सके। तो अभी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप कैसे, कितनी ताकत से आवाज़ उठाते हैं और सरकार को कितना मजबूर करते हैं कि सरकार एक स्टेटमेंट देने पर मजबूर हो जाए कि हाँ हम ये ये चीज़ इस इस समय की सीमा तक कर देंगे। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर शेयर जरूर करिएगा। बहुत लोगों को बहुत बातें पता नहीं होती, और नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।